अपने driving licence में एड्रेस चेंज कराना चाहते हैं तो इस video को आप लास्ट तक देखते रहिएगा। इसी के बारे में पूरी जानकारी आज की इस video में हम आपको बताने वाले हैं। तो परिवहन आप सर्च कर दीजिए किसी भी सर्च इंजन में, उसके बाद होम परिवहन सेवा इस पर क्लिक कीजिएगा। उसके बाद ये परिवहन की ऑफिशियल साइट आपके सामने ओपन होकर आ जाएगी। अब यहाँ पे ड्राइवर लाइसेंस, लर्नर लाइसेंस इस पर भी आप क्लिक कर सकते हो, या दूसरा तरीका ये है कि online सर, online सर्विसेज पे क्लिक करके driving licence related services पे क्लिक कीजिएगा। स्टेट यहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिएगा किस स्टेट से आप एड्रेस चेंज करना चाहते हैं। उसके बाद इस तरीके से ओपन होकर आ जाएगा। अब यहाँ पे apply for change of address इस पर भी आप क्लिक कर सकते हो। या दूसरा तरीका ये है कि driving licence पे क्लिक करके सर्विसेज ऑन डीएल पे आप क्लिक कर सकते हैं। जैसे आप इस पे क्लिक करोगे इस तरीके से ओपन होकर आ जाएगा। कंटिन्यू पे क्लिक कर दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे driving licence नंबर डाले, यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ डाले, ये कैप्चा वर्ड यहाँ पे डाल के गेट डीएल डिटेल्स पे क्लिक करें। इस तरीके से आपके सामने पेज ओपन होकर आ जाएगा। तो यहाँ पे कंप्लीट डिटेल आपकी दिख जाएगी। इस पेज पे नीचे की तरफ आइएगा, यहाँ पे सेलेक्ट पे क्लिक करके यस पे क्लिक कर लीजिएगा। और इसको अगर आपका इनमें से कोई सी कैटेगरी है तो वो यहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिए। अगर, अगर इनमें से कोई सी कैटेगरी नहीं है तो जनरल इसको रहने दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे आ जाता है स्टेट। अब अगर आप सेम स्टेट में ही एड्रेस चेंज कर रहे हो तो इस video को आप लास्ट तक देखते रहिएगा। और अगर आप दूसरे स्टेट में एड्रेस चेंज कर रहे हैं तो इससे रिलेटेड video हमने ऑलरेडी अपलोड कर रखी है। यहाँ पे ये जो सर्च बार है इस पे सर्च कीजिएगा अदर स्टेट, सिंपली आप डाल दीजिएगा अदर स्टेट। उसके बाद नीचे की तरफ आप आओगे तो यहाँ पे आप देख सकते हो डीएल रिन्यूअल अदर स्टेट। तो अगर आपका एड्रेस चेंज है तो इसको इस video को आप देख सकते हैं। तो इसमें अदर स्टेट का एड्रेस चेंज का भी हमने बता रखा है। अगर आपका सेम स्टेट में ही एड्रेस चेंज हो रहा है तो इस video को आप लास्ट तक देखते रहिएगा। हमारा सेम स्टेट में ही एड्रेस चेंज हो रहा है। तो स्टेट यहाँ पे उत्तर प्रदेश है और यहाँ पे आप देख सकते हो पहले कौन से स्टेट से इशू आता हमारा, तो यहाँ पे उत्तर प्रदेश है। यहाँ पे सिर्फ आरटीओ चेंज हो रहा है, यानी दूसरा डिस्ट्रिक्ट में प्रोसीड हो रही है एप्लीकेशन। तो जो दूसरा डिस्ट्रिक्ट है उसका जो आरटीओ उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे आप सेलेक्ट कर लीजिएगा। तो वो हमने आरटीओ सेलेक्ट कर लिया है। अगर आरटीओ सेलेक्ट नहीं हो पा रहा है तो पिन कोड डालोगे एड्रेस के अकॉर्डिंग तो ऑटोमेटिक आरटीओ आ जाएगा। तो यहाँ पे आरटीओ हमारा आ गया है। अब प्रोसीड पे क्लिक कीजिएगा। उसके बाद इस तरीके से ओपन होके आ जाता है। यहाँ पे आपकी डिटेल दिख जाएगा। यहाँ पे आप मोबाइल नंबर डाल दीजिएगा। अगर आप ईमेल आईडी भी डालना चाहते हो वो आप डाल सकते हो, अदरवाइज इसको आप ब्लैंक छोड़ना चाहते हो ब्लैंक भी आप छोड़ सकते हो। इस पेज पे नीचे की तरफ आइएगा, ब्लड ग्रुप यहाँ पे अपना सेलेक्ट कर लीजिए। यहाँ पे क्वालिफिकेशन सेलेक्ट कर लीजिएगा। एम्प्लॉयर कैटेगरी को ऐसा ही रहने देंगे। उसके बाद इस पेज पे नीचे की तरफ आप आइएगा। अब यहाँ पे जैसा यहाँ पे एड्रेस है लेफ्ट साइड में, उसी का अकॉर्डिंग राइट साइड में आप डालिएगा। जो एड्रेस है वो आगे आप चेंज कर सकते हो, लेकिन यहाँ पे जैसा लेफ्ट साइड में उसी का अकॉर्डिंग राइट साइड में डालिएगा। अब कुछ के में एड्रेस का आ सकता है, कुछ के में डायरेक्ट कंटिन्यू या कंफर्म का आ सकता है, तो कंफर्म पे क्लिक करके प्रोसीड कर सकते हैं। तो हमारे में एड्रेस का भी आ रहा है, तो जैसा लेफ्ट साइड में एड्रेस है उसी का अकॉर्डिंग राइट साइड में एड्रेस डिटेल डालेंगे।
और उसके बाद नीचे की तरफ आओगे तो यहाँ पे भी इस तरीके से आपको करना है, जैसे लेफ्ट साइड में एड्रेस है उसी का अकॉर्डिंग राइट साइड में डालना है। और ऊपर का और नीचे का सेम है तो ये एड्रेस यहाँ पे इस तरीके से सेलेक्ट करके आप यहाँ पे सेम एज परमानेंट पे क्लिक करोगे तो ये सेम हो जाएगा। उसके बाद कंफर्म पे क्लिक कीजिएगा। उसके बाद इस तरीके से ओपन होके आ जाएगा। अब ओके पे क्लिक करें। उसके बाद ये जो बॉक्स है इस पे क्लिक कर दीजिएगा, change of address in DL, proceed पे क्लिक कर दीजिएगा। अब यहाँ पे राइट साइड में आओगे तो यहाँ पे जो बोथ है बोथ पे क्लिक कीजिएगा। अगर आप परमानेंट एड्रेस चेंज करना चाहते हो तो यहाँ पे क्लिक करें, प्रेजेंट एड्रेस चेंज करना चाहते हो तो यहाँ पे क्लिक करें, और दोनों को ही अगर आप सेम रखना चाहते हो या दोनों को चेंज करना चाहते हो तो बोथ पे क्लिक करें। यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लीजिएगा, यहाँ पे तहसील सेलेक्ट कर लीजिएगा, प्रॉपर एड्रेस डाल लीजिएगा और यहाँ पे इसी तरीके से प्रेजेंट एड्रेस डाल दीजिएगा। और दोनों सेम है अगर तो परमानेंट एड्रेस की डिटेल यहाँ पे डाल के ये जो बॉक्स है इस पे क्लिक कीजिएगा तो ये सेम हो जाएगा। उसके बाद कंफर्म पे क्लिक करें, इस तरीके से आ जाएगा डाटा एक्सेप्टेड सक्सेसफुली। इस पेज पे नीचे की तरफ आ जाइएगा तो इस तरीके से आ जाएगा। अगर आपके यहाँ पे सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म वन का ऑप्शन आ रहा है तो यहाँ पे क्लिक कीजिएगा। इस तरीके से सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म ओपन होके आ जाएगा। इसको भरने के तरीके की वीडियो हमने ऑलरेडी अपलोड कर रखी है चैनल पे, यहाँ पे आप सर्च कर सकते हो फॉर्म वन वन, ठीक है। इस तरीके से आप सर्च कीजिएगा, सबसे ऊपर वीडियो आपको दिख जाएगी, या यूट्यूब में भी आप सर्च कर सकते हो form one space driving licence space Technical Bhati, तो वीडियो आपको वहां पे भी दिख जाएगी। आप form one space Technical Bhati पे सर्च करोगे यूट्यूब पे तो वीडियो आपको दिख जाएगी। इसको देख के आप इस पूरे फॉर्म को सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म को भर सकते हैं। मैंने अपने अकॉर्डिंग भर लिया है। अब सबमिट पे क्लिक कर देते हैं, इस तरीके से आ जाता है। तो ये जो बॉक्स है इन पे क्लिक कर लीजिएगा। यहाँ पे कैप्चा वर्ड लोड होके नहीं आया है तो इस पे क्लिक करके रिलोड कर लीजिएगा कैप्चा, और वो यहाँ पे डालिएगा और सबमिट पे क्लिक कर दीजिएगा, ओके पे क्लिक कर दीजिएगा। उसके बाद इस तरीके से आ जाएगा, ओके पे क्लिक कर दे। यहाँ पे आपकी डिटेल दिख जाएगी, यहाँ पे एड्रेस दिख जाएगा आपका, यहाँ पे आरटीओ दिख जाएगा किस आरटीओ में एप्लीकेशन प्रोसीड हो रही है। अब यहाँ पे डॉक्यूमेंट प्रूफ रिक्वायर्ड आपको दिख जाएगा, कौन कौन से डॉक्यूमेंट आपको अपलोड करने होंगे तो वो यहाँ पे दिख जाएगा। अब इस एक्नॉलेजमेंट रिसिप्ट को आप सेव करना चाहते हो या प्रिंट निकालना चाहते हो तो प्रिंट एक्नॉलेजमेंट पे क्लिक करके कर सकते हैं। ये जो एप्लीकेशन नंबर है इसको कहीं पे लिख, लिख लीजिएगा, आगे जब भी आपको प्रोसेस कंप्लीट करना होगा, स्टेटस देखना होगा तो इसकी हेल्प से ही आप देख सकते हैं। तो ने, नेक्स्ट पे क्लिक कीजिएगा तो ये जो ऐसे एप्लीकेशन नंबर है आपके मोबाइल पे भी आ जाता है। जैसे ही सबमिट होती है एप्लीकेशन तो आपके मोबाइल पे भी इसका मैसेज आ जाता है। लेकिन अगर आप इसको लिखना चाहते हो तो लिख भी सकते हैं। तो आगे की प्रोसेस कंप्लीट करने के लिए नेक्स्ट पे क्लिक कर देते हैं। इस पेज पर नीचे की तरफ आ जाते हैं।
आपको ध्यान रखना है, ठीक है जी। अगर आपके में आ रहा है कि this is faceless less contactless services in your case you need not to visit RTO या आर आर एल ए या एम एल ऑफिस, तो जो भी आप डॉक्यूमेंट अपलोड करोगे, अगर सब कुछ सही अपलोड किया है तो आप जो भी डॉक्यूमेंट अपलोड करते हैं तो उसी के अकॉर्डिंग सारा प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा और जो आपका लाइसेंस है बाई स्पीड पोस्ट आपके एड्रेस पे आ जाएगा। और आ, जैसे हमारे केस में यहाँ पे हमको आरटीओ ऑफिस जाना होगा प्रॉपर डॉक्यूमेंट के साथ, यहाँ पे लिखा हुआ है has to visit the concerned RTO office on the scheduled date along with necessary document to complete the remaining process। और नीचे आ जाएंगे इस पेज पे, और इसमें ये भी आ रहा है कि अगर आपके में स्लॉट बुकिंग फैसिलिटी अवेलेबल नहीं है आरटीओ में तो आपको आ, तब भी आरटीओ ऑफिस जाना होगा आप प्रॉपर सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट के साथ रिमेनिंग प्रोसेस को कंप्लीट करने के लिए। तो इस पेज पे नीचे की तरफ आ जाते हैं। पेज पे नीचे की तरफ आओगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा क्या क्या आपको कंप्लीट करना है। इन ये जो स्टेप है इनमें से आपके केस में ये स्टेप कम या ज्यादा हो सकते हैं। तो हमको डॉक्यूमेंट अपलोड करने हैं और उसके बाद पेमेंट करनी है। तो डॉक्यूमेंट अपलोड करने के लिए प्रोसीड पे क्लिक कर देते हैं, सबमिट पे क्लिक करते हैं, ओके पे क्लिक करते हैं। अब यहाँ पे क्लिक कीजिएगा सेलेक्ट पे, डॉक्यूमेंट आपको दिख जाएगा कौन कौन से आपको अपलोड करने हैं। तो प्रेजेंट एड्रेस को अपलोड करने के लिए यहाँ पे क्लिक कर देंगे। यहाँ पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे दिख जाएगा आप इन प्रूफ में से कोई सा भी एक प्रूफ अपलोड कर सकते हैं। तो हम इस पे क्लिक कर देते हैं आधार कार्ड विद डीओबी पे। उसके बाद इशूड बाय, तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया द्वारा इशू है, जीओआई हमने शॉर्ट में डाल दिया, इशू डेट डाल दिया, किस डेट में इशू आता लाइसेंस। कॉन्टैक्ट नंबर में आप अपना मोबाइल नंबर डाल सकते हो। यहाँ पे ब्राउज पे क्लिक करके डॉक्यूमेंट सेलेक्ट कर लीजिएगा। यहाँ पे आपको ध्यान रखना है जो भी डॉक्यूमेंट आप अपलोड कर रहे हो जेपीजी, जेपीईजी या पीडीएफ फॉर्मेट होना चाहिए और साइज उसका 500 केबी या 500 केबी से कम होना चाहिए। अपलोड पे क्लिक कर दीजिएगा। तीन ऑप्शन आपको दिखेंगे, व्यू पे क्लिक करके देख लीजिए आपने सही डॉक्यूमेंट अपलोड किया, बाय मिस्टेक आपसे गलत डॉक्यूमेंट अपलोड हो गया है। सही डॉक्यूमेंट अगर आपने अपलोड किया है तो कंफर्म पे क्लिक कर दीजिए। इसी तरीके से बाकी का जो भी डॉक्यूमेंट है उनको आप अपलोड कर लीजिएगा। इस तरीके से आ जाएगा, all documents are uploaded successfully. Next पे क्लिक कर दीजिएगा। अब इस पेज पे नीचे की तरफ आइएगा तो अब हमको पेमेंट करनी है। पेमेंट करने के लिए प्रोसीड पे क्लिक करते हैं। आपको दिख जाएगा कितना आपको पेमेंट करना है। यहाँ पे चेंज ऑफ एड्रेस का दो सौ रुपये चार्ज, फॉर्म सेवन फी जो आपका लाइसेंस आपके एड्रेस पे बाई स्पीड पोस्ट प्रिंट होकर आएगा उसका दो सौ रुपये चार्ज, टोटल चार सौ रुपये पेमेंट लग रहा है। आपके केस में ये जो पेमेंट है कम या ज़्यादा हो सकती है। आरटीओ टू आरटीओ ये पेमेंट डिफरेंट हो सकती है, ठीक है जी। यहाँ पे आप गेटवे सेलेक्ट कर लीजिएगा, जो भी आपका गेटवे है। या यहाँ पे गेटवे में आपको एसबीआई या State Bank of India select करना है। जो भी आपका गेट, जो भी आपका बैंक है वो आगे आप सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद ये जो कैप्चर वर्ड है इसको यहाँ पे डाले।
और पे नाउ पे क्लिक कर दीजिएगा। उसके बाद इस बॉक्स पे क्लिक करके प्रोसीड फॉर पेमेंट पे क्लिक कर दीजिए। यहाँ पे नेट बैंकिंग और कार्ड का दे रखा है। नेट बैंकिंग से पेमेंट करना चाहते हो तो यहाँ पे क्लिक करें। स्टेट बैंक के लिए यहाँ पे क्लिक करें। अदर बैंक नेट बैंकिंग से करना चाहते हो तो यहाँ पे क्लिक करें। और यहाँ पे कार्ड का दे रखा है। स्टेट बैंक डेबिट कार्ड से पेमेंट करना चाहते हो तो यहाँ पे क्लिक करें। अदर बैंक डेबिट कार्ड से पेमेंट करना चाहते हो तो यहाँ पे क्लिक करें। क्रेडिट कार्ड से अगर पेमेंट करना चाहते हो तो यहाँ पे क्लिक करें। अब जैसे हम स्टेट बैंक डेबिट कार्ड से पेमेंट करना चाहते हो तो यहाँ पे क्लिक कर देते हैं। कंफर्म पे क्लिक कर दीजिएगा। यहाँ पे कार्ड की डिटेल डाल के ये कैप्चर यहाँ पे डाल के पे पर क्लिक करें। आपके मोबाइल पे एक ओटीपी चला गया है जो कार्ड से मोबाइल लिंक है, तो वो ओटीपी यहाँ पे डाल के मेक पेमेंट पे क्लिक करें। इस तरीके से आ जाएगा। तो पेमेंट हमारा सक्सेसफुली कट चुका है। अगर आपका पेमेंट पेंडिंग में चला गया है या उस पेज से आप एग्जिट हो गए थे या एरर आ गया है तो उसका बता देंगे किस तरीके से आप पेमेंट वेरीफाई कर सकते हैं। तो इस पेज पर आप 10 सेकंड वेट कर सकते हो या क्लिक here पे क्लिक कर सकते हैं। अब इस तरीके से ओपन होके आ जाएगा। पेमेंट रिसिप्ट निकालने के लिए यहाँ पे क्लिक करें। उसके बाद इस तरीके से आ जाता है। पेमेंट रिसिप्ट इस तरीके से आ जाती है। यहाँ पे दिख रहा है change of change DL address दो सौ रुपये चार्ज, फॉर्म सेवन फ़ीस दो सौ रुपये चार्ज, तो टोटल चार सौ रुपये की पेमेंट रिसिप्ट है। और यहाँ पे आ रहा है note, visit the concerned office with required forms and documents along with this receipt, यानी इस रसीद के साथ साथ आपको जो सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट है वो आरटीओ में लेके जाने होंगे वेरीफाई वेरिफिकेशन के लिए। तो डॉक्यूमेंट हम आपको बता देते हैं कि कौन कौन से आपको डॉक्यूमेंट आरटीओ ऑफिस लेके जाने होंगे, किसी भी डेट में आप लेके जा सकते हैं। तो फर्स्ट तो आपको acknowledgement receipt, second application form, third payment receipt, fourth document आपने अपलोड किए हैं, जैसे डॉक्यूमेंट में आपने driving licence अपलोड किया है, प्रेजेंट एड्रेस प्रूफ ये आपको लेके जाना है। प्रेजेंट एड्रेस प्रूफ में अगर आपने आधार कार्ड अपलोड किया है तो आधार कार्ड आप लेके जाइएगा, ओरिजिनल आधार और उसकी फोटोकॉपी, ओरिजिनल driving licence और उसकी फोटोकॉपी, और जो भी डॉक्यूमेंट है इसके साथ साथ जो भी डॉक्यूमेंट आपने अपलोड किए हैं तो वो आपको लेके जाने होंगे। चार या पांच अपने passport size photograph. Payment receipt और अदर फॉर्म आप किस तरीके से निकाल सकते हो वो हमको हम आपको बता देते हैं। अदर्स पे क्लिक करके प्रिंट एप्लीकेशन फॉर्म्स पे क्लिक कीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे एप्लीकेशन नंबर डाले, यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ डाले, उसके बाद एप्लीकेशन फॉर्म पे क्लिक करके एप्लीकेशन फॉर्म निकाल सकते हैं। अक्नॉलेजमेंट रिसिप्ट यहाँ से निकाल सकते हैं। अगर आपके केस में अपॉइंटमेंट भी था तो यहाँ पे क्लिक करके अपॉइंटमेंट रिसिप्ट आप निकाल सकते हैं। पेमेंट रिसिप्ट की बात करें, अगर इस यहाँ से निकल जाते तो ठीक है, अगर यहाँ से नहीं निकलती है तो पेमेंट रिसिप्ट यहाँ से आप निकाल सकते हो। फीस पेमेंट पे क्लिक कीजिएगा, उसके बाद ई पेमेंट पे क्लिक करके प्रिंट रिसिप्ट पे क्लिक करके यहाँ पे application number, date of birth, ये कैप्चर वर्ड यहाँ पे डाल के गेट डिटेल्स पे क्लिक करके पेमेंट रिसिप्ट निकाल सकते हैं। पेमेंट अगर आपका पेंडिंग में चला गया था या उस पेज से आप एग्जिट हो गए थे या एरर आ गया था तो वेरीफाई पेमेंट स्टेटस पे क्लिक करके ये डिटेल है यहाँ पे application number, date of birth, ये कैप्चर वर्ड यहाँ पे डाल के वेरीफाई क्लिक करके वेरीफाई आप कर सकते हो। या दूसरा तरीका ये है, ये भी है वेरीफाई का, तो एप्लीकेशन स्टेटस पे क्लिक करके भी आप वेरीफाई कर सकते हैं। तो ये जो फॉर्म है ये आप इनको यहाँ से भी निकाल सकते हैं। दूसरा तरीका फॉर्म निकालने का ये है कि एप्लीकेशन स्टेटस पे क्लिक करके application number, date of birth, ये कैप्चर वर्ड यहाँ पर डाल के सबमिट पे क्लिक करेंगे।
इस तरीके से पेज ओपन होकर आ जाएगा। राइट साइड में आओगे तो रेफरेंस या एक्नॉलेजमेंट रिसिप्ट यहाँ से निकाल सकते हो, एप्लीकेशन फॉर्म यहाँ से निकाल सकते हैं आप। कंप्लीट प्रोसेस है जी। उम्मीद है वीडियो आज का आपको पसंद आई होगी। वीडियो अगर आज के आपको पसंद आई है तो उसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। लाइसेंस रिलेटेड कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए तो यहाँ पे भी आप डाल सकते हो लाइसेंस, लर्निंग लाइसेंस और permanent driving licence, renewal, duplicate, address change, name change और अलग अलग स्टेटस का क्या मतलब होता है वो भी हमने बता रखा है। यहाँ पे डीएल स्टेटस डालोगे ना, स्टेटस आप देखना चाहते हो डीएल का या डीएल एप्लीकेशन का, तो डीएल स्टेटस यहाँ पे डालोगे तो उससे रिलेटेड भी काफी वीडियो हमने अपलोड कर रखी है, इनको आप देख सकते हैं। सोशल साइट पर जुड़ना चाहते हो तो अबाउट पे क्लिक करके नीचे आ जाएगी, सोशल साइट के भी लिंक डाल रखे हैं। प्लेलिस्ट की बात करें तो काफी इंपॉर्टेंट कैटेगरी से रिलेटेड वीडियो हमने अपलोड कर रखी है, अगर आप इनको देखना चाहते हो देख सकते हैं। ऐसी वीडियो पाने के लिए जुड़ना चाहते हो इस चैनल से सब्सक्राइब कर दीजिए और घंटे दबा कॉल पे क्लिक कर दीजिएगा। तो बाय बाय, टेक केयर।